Hello everyone, this is Priyanka Zakhar and I welcome you all at Government Job Alert. I hope आप सभी अच्छे होंगे. तो ETT 89.99 के एक एक बहुत ही अच्छी और एक बहुत ही बड़ी अपडेट है. कि देखिए जो 28th जुलाई को जो आपका पेपर ए हुआ था, उसकी आंसर की का वेट सभी कैंडेट कर रहे थे, कि जल्दी से आंसर की जारी की जाए. तो फाइनली अब आपका जो इंतिजार है वो खतम हो चुका है. जो पेपर ए की जो ओफीशिल आंसर की है वो जारी कर दी गई है. आप जैसे देख पाऊगे कि ये जो एक ओफीशिल नोटिफिकेशन है, ये ज़स्ट अभी कुछ ताइम पहले ज़स्ट अप्लोड किया गए और आप यहाँ पे देख पाऊगे कि आंसर की के रिगार्डिंग बो लगए कि जो आपकी आंसर की है वो अप्लोड कर दी गई है. और यहां पे देखी सिर्फ बात ये नहीं है क्या answer के जारे की है इवन इन्होंने जो objection है वो भी मांग लिए आपसे कि अगर आपको किसी भी question में आपको लगता है कि जो इसका जो answer है वो सही नहीं है आपको लगता है कि ये जो answer है वो सही नहीं दिया गया तो आप उसे challenge भी कर सकते हूँ और challenge करने के लिए आपको क्या करना होगा आपको simple अपनी login ID से login करना होगा और आपको जो भी question आपको challenge करना है उसके detail वगर आपको जो भी मतलब वहां पे आपको login करने पता चल जाएगा क्या-क्या detail वगरा देनी है प्रूफ वगरा जो लगाने वह सब आपको उसमें upload करने है और आपको 50 रुपेज की जो fee है वो payment करना होगी और fee payment करके आप जो अपने objection है वो भी submit कर सकते हो और objection के लिए देखिए उन्होंने जो time दिया है वो दिया है 4th of August का यानि कि 4 August तक का time दिया है सामको 5 बजे तक तो आप सबसे पहले तो अभी क्या करना है आपको अपने जो भी answer है वो check कीजिएगा बिल्कुल अच्छे से जो भी आपका set है answer की download कीजिए अपने जो answer है उसे match कीजिए और मैं तो कहूंगी देखे जो जैसे आपका एक्जाम हुआ था आपको एक कारवन कूप पर दी गई है उसके साथ answer match कीजिएगा क्योंकि काफी बार क्या होता है कि हम जो paper है जो भी booklet आपके पास है उसमें तो कुछ और टिक्किया होता है कोई माइन नहीं रखते कि आपने कितना ज्यादा score किया या कितना कम किया बस एक 50% की जो boundary है वो आपको cross करनी थी और अमीद करेंगे कि जिन candidate ने hardware किया और जिनकी marks अच्छे है जिन्होंने मतला अपना efforts लगाए अपना 100% दिया उनको 100% result भी मिले और रही बाद देखी objection के लिए तो बताए दिया आपको कि चार तारिक तक आप objection लगा सकते हो बाकी सही बताओं तो देखिए मेरा तो ये मानना है कि कोई भी question हो उसका अंसल गल्थ ना हो सभी question already सभी सही हो किसी को जुरूरत ही ना पड़े किसी question पर objection लगाने की क्योंकि सबसे पहले देखिए यहाँ पे money का भी loss होगा candidate का 50 रुपीज फीस मांगी गई है जो कि अपने आप में मैं कुछ मान क्योंकि जादा है एक candidate के लिए 50 रुपीज को raise करना किसी question को challenge करना दूसरा अगर किसी भी question को अगर challenge नहीं किया जाएगा अगर सभी के question के answer सही होंगे तो जो last time जो हमें एक issue देखने को मिला था आप सभी को याद होगा कि जो grace marks वगरा का issue हुआ था उस तरह कोई भी issue arise नहीं होंगे तो हम उमीद करेंगे कि जो answer की जो जारी की गई है उसमें किसी भी तरह की कोई भी error ना हो विल्कुल error भरी answer की हो और विल्कुल अच्छे से आगे की जो process है उसे भी start किया जाए और अब आप सभी अपनी answer की चेक कीजेगा और बताईएगा कि आपका क्या score बन रहा है जो भी आपके score है उसके regarding में comment जुरूर कीजेगा और answer की जल्दी से download करके जुरूर चेक कीजेगा और आगे कोई भी इसके regarding update आएगी वो update भी आप लोगों के साथ share कर दी जाएगी और more update के लिए आप telegram channel पे जुरूर जुरिएगा telegram channel का जो link है आपको नीचे description box में मिल जाएगा अगर आपके कोई query है तो आप query भी पूछ सकते हो विशे ओल दावैस, thank you